नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हमारा टॉपिक है कि विवाह की आयु की गणना करना, हस्तरेखा के द्वारा विवाह की आयु की गणना करना है। ये तीन प्रकार के आयु की गणना करने का बता रहा है कि सबसे पहले एक शीघ्र विवाह कब होगा। शीघ्र विवाह है अगर आपके हाथ अच्छा कंडीशन है तो आपका शीघ्र विवाह हो जाएगा, तो वो क्या है, आयु है। दूसरा विवाह विलंब है कि आयु, और तीसरा ये है कि जिनका डिवोर्स हो जाता है फिर उसके बाद दोबारा विवाह कब होगा, वो आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो गणना करते समय किन किन बातों का और किन किन ग्रहों का ध्यान रखना चाहिए वो हम आज की वीडियो में बताएंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, चैनल के रेड बटन हो गया उसको क्लिक कर दीजिए, उसके बगल में एक रिंग बेल होगा उसको प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो अपलोड होने पर नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। समस्याएं हो तो जरूर मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पे। चैनल के डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। और लोशो की क्लासेस स्टार्ट है, वैदिक, केपी, लाल किताब, टैरो, पामिस्ट्री, इन सब की क्लासेस स्टार्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए दोस्तों, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए क्योंकि आपको नई नई इसमें इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पे वीडियो जरूर मिलती रहेंगी, तो देखते रहिए। तो अब चलते हैं किस तरीके से विवाह की आयु करना, गणना करना है। दोस्तों बहुत सारे फैक्टर हम लोग को ध्यान में रखना पड़ता है। आप लोग अपनी कुंडली भी दिखाते होगे तो उसमें भी लोग विवाह की आयु की गणना निकालते हैं, लेकिन कभी-कभी नहीं हो पाती उससे विवाह की आयु जो गणना निकलती है, तो वो कारण क्या है वो मैं हस्तरेखा से आपको बता देता हूँ। हस्तरेखा से भी आप बता सकते हैं और हस्तरेखा के जरिए आपको जैसे जिन लोगों की कुंडलियाँ नहीं है उनको भी किस तरीके से गणना करते हैं। अब समय नहीं बर्बाद करते हैं, टॉपिक पे आगे चलते हैं। जैसा कि हस्तरेखा के आधार पे आप लोग जानते हो कि कौन सा पर्वत कहाँ पे क्या होता है, फिर से एक रिमाइंड कर देते हैं। सबसे छोटी वाली उंगली को बुध पर्वत, उसके बगल वाली सूर्य उंगली, उसके बगल वाली शनि उंगली, फिर उसके बगल वाली में गुरु उंगली, और यहाँ पे मंगल पॉजिटिव, यहाँ मंगल निगेटिव, और ये आपका शुक्र का पर्वत हो जाएगा और नीचे यहाँ पे चंद्र का पर्वत हो जाएगा। ठीक है, राहु मिडिल ऑफ द क्षेत्र, केतु नीचे आपका यहाँ पे मणिबंध रेखाओं के आसपास। अब दोस्तों हमें गणना करते समय एक चीज सबसे पहले ये देखनी चाहिए, तीन चार कंडीशन देखनी चाहिए। सबसे पहले आप देखिए कि उस व्यक्ति का हाथ किस कलर का है, हाथ का कलर क्या है, कलर बहुत डिपेंड करता है। देखिए अगर पीलापन हो, ज्यादा पीलापन हो तो इसका मतलब उसका मंगल खराब है, उसके घर में कहीं ना कहीं दिक्कत होगा। और थोड़ा सा हाथ काफी रफ हो और कालापन हो, हाथ में कालापन है तो ये भी और विवाह विलंब का वैवाहिक जीवन खराब होता है। ठीक है, क्योंकि उन लोगों का मंगल और शुक्र खराब होता चला जाता है। मंगल और शुक्र अगर आपका अच्छा होगा तो हाथ देखिए आपका हाथ में लालिमा बनी रहेगी, वाइटनेस रहेगा और आपको हाथ में हल्का सा स्वेटी टाइप का रहेगा, तो ये आपके लिए गुड मार्स और वीनस के लिए वीनस माउंट आपका उभरा होगा। तो ये चीज इस तरीके से हम लोग जान सकते हैं। और दूसरी बात, फिर इसके बाद हमारा देखा पड़ता है कि भाग्य रेखा कैसी रहेगी। भाग्य रेखा शनि पर्वत, शनि पर्वत में अगर आपकी टूटी फूटी कट रेखाएं हो, शनि पर्वत पे रेखा नहीं हो, या फिर आपके जीवन मस्तिष्क रेखा से कोई शनि रेखा निकली हो तो आपका विवाह विलंब होने के बहुत सारे कंडीशन है। उसके बाद फिर सूर्य पर्वत को देखिए, सूर्य क्या है, पंचम भाव संतान का स्वामी होता है। अगर सूर्य पर्वत अच्छा नहीं है तो संतान विलंब होगी, आपको ऑब्वियस सी बात है, संतान जब विलंब होगी तो शादी लेट होगी। तो ये सारी कंडीशन देखें। फिर उसके बाद सप्तम भाव का स्वामी जो होता है सेकंड हाउस, और सप्तम भाव का स्वामी यानी कि घर परिवार कुटुंब जो सेकंड हाउस उसका शुक्र होता है, और और वहाँ पे सप्तम भाव यानी कि पार्टनर का शिव का होता है, उसमें वहाँ पे शुक्र का काम होता है। तो शुक्र और बुध का दो देखना चाहिए। शुक्र पर्वत आपका उभरा होना चाहिए, यहाँ पे रेडिश उमा हो, और यहाँ पे शुक्र पर्वत पे कोई न जाल हो, राहु का कोई भी जाल इस तरीके से वरी लाइन या ऐसे लाइन काटते हो तो इस तरीके का कुछ भी नहीं होना चाहिए, तो आपकी विवाह विलंब होंगे। अब रहते हैं कि विवाह की आयु किस समय गणना करते हैं। तो विवाह की आयु गणना करते समय हमें तीन बातों का ध्यान रखना चाहिए कि सबसे पहले हम शीघ्र विवाह का ध्यान रखते हैं। शीघ्र विवाह में हम लोग ये देखते हैं कि आपका सूर्य पर्वत पे कोई रेखा है कि नहीं है। अगर रेखा नहीं है और साफ सुथरा है, उभरा हुआ है, शनि पर्वत में भी कोई रेखा है तो साफ है, लाइन लंबी है तो ठीक है। तो और यहाँ पे गुरु भी पर्वत भी देख लेंगे कि यहाँ पे ठीक ठाक है आपका गुरु। और यहाँ पे मार्स पे और क्या कहते हैं वीनस पर्वत पे कोई भी रेखाएँ काटती हुई नहीं, यहाँ पे एकदम प्लेन है, अच्छा है, मतलब यहाँ पे कोई भी वरी लाइंस नहीं है। तो फिर आप समझ लीजिएगा कि यहाँ पे शीघ्र विवाह होने की कंडीशन स्टार्ट हो जाती है। तो शीघ्र विवाह देखने के लिए सबसे पहले आप बुध पर्वत पे देखिए कि आपके यहाँ पे मैरिज लाइन कितनी है, वन टू थ्री है, ये वर्टिकली लेटी हुई है और सॉरी हॉरिजॉन्टल लेटी हुई है और वर्टिकली कितनी है। तो यहाँ पे वर्टिकली लाइन को हम लोग देखेंगे तो शीघ्र विवाह में मान लेते हैं यहाँ पे अगर हम वर्टिकली लाइन देख लेते हैं, पाँच है, दो है, तीन है, अगर यहाँ पे कोई रेखा नहीं होती है वर्टिकल तो फिर हॉरिजॉन्टली लाइन को आप लोग गिन लीजिएगा, वो लिख लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप क्या कहते हैं शुक्र पर्वत पे देख लीजिएगा कि शुक्र क्या है, शुक्र पर्वत पे कितनी रेखाएँ हैं, वो वर्टिकली हॉरिजॉन्टली कितनी रेखाएँ हैं तो वो लिख लीजिएगा। देखिए वैसे भी तो आप जानते हैं कि बुध का नंबर पाँच होता है, शुक्र का नंबर छः होता है, तो पाँच जोड़े छः करेंगे तो तीस वर्ष। आज के कलयुग के हिसाब से, आज के वर्तमान युग के हिसाब से तीस वर्ष नॉर्मल सी बात है, तो एक तीस वर्ष हो जाती है। जितनी रेखाएँ होंगी उतनी हो जाएँगी। और ये पाँच और छः का जो जितनी रेखाएँ हैं उसका कॉम्बिनेशन तब हो जाएगा जब आप अपने विवाह की आयु के लिए लड़का लड़की ढूंढना चालू कर देंगे, तब से ये उसमें ये गणना कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे पाँच गुणे छः किया तो तीस वर्ष आ गया, ठीक है। और अब यहाँ पे अगर रेखाओं के हिसाब से करें तो तीन गुणे दो किया, मतलब बुध पर्वत पे तीन रेखाएँ और शुक्र पर्वत पे दो रेखाएँ, तो छः हो गया। तो इस छः को क्या करते हैं, आप मान लेते हैं अमूमन एज अठारह से हम लोग ढूंढना चालू करते हैं तो अठारह गुणे छः मतलब अठारह प्लस छः चौबीस वर्ष में हो जाएगा। फिर अगर अठारह में तीन जोड़ते हैं तो इक्कीस वर्ष, फिर अठारह में दो जोड़ते हैं तो बीस वर्ष, इस तरीके से हो सकता है। लेकिन ये हमने एक बहुत ही मिनिमम रेशियो लिया है जिसकी शादी गणना वो हो जाती है, मतलब अठारह साल से आजकल कोई नहीं करता, वो बीस बाईस चौबीस से स्टार्ट होता है। तो उस हिसाब से आप लोग इसमें आयु की रेखा जोड़ के आपकी विवाह की आयु गणना निकाल सकते हैं। फिर उसके बाद आप लोग देखते हैं विवाह विलंब का। विवाह विलंब होने की मैंने कंडीशन बताई है कि शनि पर्वत खराब होगा आपका, सूर्य पर्वत में भी रेखाएँ कटी बटी होंगी, बुध पर्वत पे तीन चार रेखाएँ होंगी और शुक्र पर्वत पे एक जाल होगा, आपका हाथ का कलर खराब होगा, माउंट ऑफ मून में भी कई रेखाएँ कटी होंगी। तो इस तरीके से तो आपको अगर जब विवाह विलंब होता है तो आपके लिए क्या करना है, विवाह विलंब के लिए आपको बुध पर्वत शुक्र पर्वत लेना है।
बुध पर्वत और शुक्र पर्वत तो लेना ही है। जैसे कि मान लीजिए बुध पे तीन आया और शुक्र पर्वत पे चार रेखा आया है, प्लस शनि, प्लस क्या करना है आपको, शनि और सूर्य पर्वत पे जितनी रेखाएं उनको आपस में कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने तो ये चार तिहाई बारह लिया है, प्लस बारह में वो ये सूर्य और शनि की रेखाएं जो टोटल ले लिए मैंने छः लिख ली हैं, तो अट्ठारह हो गया। तो अट्ठारह प्लस अट्ठारह ये आप ये समझ लीजिए कि छत्तीस वर्ष। मान लीजिए कि आपने विवाह जिस तरीके का आपका हो रहा है और आपने अट्ठारह वर्ष से ढूंढना चालू किया तो ये इसका टोटल अट्ठारह है, तो अट्ठारह प्लस छत्तीस वर्ष हो गया, तो छत्तीस वर्ष की आयु में विवाह विलंब होता है। अब दूसरी एक वीडियो अब इसमें बता रहे हैं कि दूसरा विवाह कब होगा। तो अगर दूसरा विवाह का कंडीशन है तो जैसे कि आपका सूर्य पर्वत बिल्कुल ही खराब होगा, रेखाएं कटी होंगी, सूर्य से शनि पर्वत पे ऐसे रेखा जाती होंगी, ठीक है, आपका हृदय जो रेखा होगी वो एकदम चैन रूपी होगी, तो इसका मतलब यहाँ पे आपको विवाह आपका टूट जाएगा और शुक्र पर्वत में जाल जरूर होगा, तो ये विवाह टूट जाएगा। तो जब दू, दूसरा विवाह करना होगा तो आपको क्या करना है कि बुध पर्वत में और बुध पर्वत और शुक्र पर्वत की रेखाओं को आपस में मल्टीप्लाई करना है, प्लस सूर्य प्लस शनि प्लस गुरु की रेखाओं को आपस में जोड़ लेना है, कितनी ये रेखाएं हैं, तो ये 18 जैसे इसमें आया 18, तो जब आपका विवाह मान लीजिए आपका 30 या 32 वर्ष की आयु में विवाह टूटा तो 18, तो मान लीजिए 30 वर्ष में टूटा तो 18 जोड़ देंगे तो 48 वर्ष में आएगा। तो आप इनको इस तरीके से भी कर सकते हैं, जो आपका टोटल 18 आया है उसको आप क्या कहते हैं तीन से डिवाइड कर सकते हैं, तीन छंग अट्ठारह है, फिर उसको फिर छः जो छः आया उसको भी हाफ में मल्टीप्लाई मतलब हाफ में डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, तोड़ के छोटी छोटी आयु की उम्र में भी निकाल सकते हैं। तो इस हिसाब से आपको विवाह की आयु का पता चल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से हम लोग विवाह की आयु की गणना कर सकते हैं कि शीघ्र विवाह, विलंब विवाह और दोबारा विवाह कब होगा, तो ये इस हस्तरेखा से हम लोग जान सकते हैं। दोस्तों ये मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सपोर्ट की। समस्याएं हो तो मेल कर दीजिएगा nitin549@gmail.com पे। चैनल के डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी है। लोशो की क्लासेस स्टार्ट है, वैदिक केपी लाल की तरफ टैरो पामिस्ट्री क्लासेस। दोस्तों सब्सक्राइब द चैनल. धन्यवाद दोस्तों हेल्पफुल चैनल को देखने के लिए। Please please subscribe the channel.